नमस्कार दोस्तों, csc Vle work support YouTube channel में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, यदि आप navodaya vidyalaya के तहत अपना फॉर्म भरना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको Study certificate fill करना रहेगा। Study certificate आपको कैसे डाउनलोड करना है और इसको कैसे फिल करना है, सारी डिटेल हम इस वीडियो में बताने वाले हैं। इससे पहले यदि आप अभी तक हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। तो शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। Study certificate download करने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिल जाएगा, डायरेक्ट आप उस पर क्लिक करोगे और आप अपना study certificate download कर सकते हो। डाउनलोड करने के बाद आपको इसको प्रिंट आउट करा लेना है। प्रिंट आउट कराने के बाद इसको फिल करना रहेगा। यहाँ पर आपको jawahar navodaya vidyalaya selection test 2024 certificate, इस प्रकार से आपको अपना फॉर्म डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद यहाँ पर सबसे पहले आपको देखने को मिल जाएगा last date of submission of online application form this 10 अगस्त 2023। 10 अगस्त 2023 तक आप अपना ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं navodaya vidyalaya के तहत। यहाँ पर फॉर्म को भरने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पर जो अभ्यर्थी कक्षा 5 में पढ़ रहा है, जिसके लिए आप फॉर्म भरना चाह रहे हैं, उसका नाम यहाँ पर फिल करेंगे, जिसको आपको कैपिटल लेटर में फिल करना है। और यहाँ पर आपको एक फ़ोटो अपना लगा लेना है। यहाँ पर फोटो कॉलम बना रहेगा, यहाँ पर आपको फ़ोटो एक अपना लगा लेना है। इसके बाद यहाँ पर आपको स्कूल का नाम फिल करना रहेगा, जिस भी स्कूल में छात्र या अभ्यर्थी जो कक्षा 5 में पढ़ रहा है उस स्कूल का नाम को यहाँ पर आपको फिल करना रहेगा, कक्षा 5 में जिस भी स्कूल में पढ़ रहा है। Then यहाँ पर आपको स्कूल, यहाँ पर कैंडिडेट का नाम फिल करना रहेगा, ये भी आपको कैपिटल लेटर में ही फिल करना है। यहाँ पर कैपिटल लेटर से ही आपको पूरा नाम यहाँ पर फिल कर देना है, कैंडिडेट का नाम यहाँ पर फिल करोगे। फिर यहाँ पर आपको फादर्स नेम, ये भी आपको कैपिटल लेटर में, बड़े इंग्लिश के बड़े लेटर में आपको फिल करना रहेगा। आपको इसमें स्मॉल लेटर का यूज नहीं करना है, आपको यहाँ पर कैपिटल लेटर का ही यूज करना रहेगा। Then यहाँ पर आपको मदर्स नेम फिल करना रहेगा, पूरा नाम यहाँ पर मदर्स का, कैंडिडेट की मदर का नाम यहाँ पर आपको फिल कर लेना है। Then यहाँ पर आपको नेम ऑफ the guardian, यदि आपके माता पिता एक्सपायर हो चुके हैं तो इस कंडीशन में आप यहाँ पर कोई भी गार्जियन का नाम यहाँ पर डाल सकते हैं और उनके साथ क्या रिलेशन है ये भी आपको यहाँ पर बताना रहेगा। ये ऑप्शनल है, इसको आप छोड़ भी सकते हैं, ये भरना मैंडेटरी नहीं है, आप इस कॉलम को छोड़ भी सकते हैं। Then यहाँ पर आपको डेट ऑफ बर्थ अपनी फिल करनी रहेगी। डेट ऑफ बर्थ आपको जिस फॉर्मेट में भरने के लिए बोल रहा है, जैसे यहाँ पर डेट, मंथ और ईयर, इस फॉर्मेट में आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ फिल करनी रहेगी। जैसे यहाँ पर आपको पहली तारीख पहला महीना 2012 इस प्रकार से लिखा हुआ है, तो आपको पहले डेट फिर मंथ फिर ईयर आपको यहाँ पर फिल करना रहेगा। Then यहाँ पर आपको वही जो आपकी डेट ऑफ बर्थ है उसको आपको वर्ड में फिल करना रहेगा, ये भी कैपिटल लेटर में, इंग्लिश के कैपिटल लेटर में आपको फिल करना रहेगा। जैसे 1 जनवरी 2012 इस प्रकार से आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ इंग्लिश में लिख लेनी है।
वर्ड में। फिर यहाँ पर आपको जेंडर बताना रहेगा, बॉयज़, गर्ल या ट्रांसजेंडर जो भी है यहाँ पर आपको टिक करना रहेगा। जैसे बॉयज़ है तो बॉयज़ वाले को टिक करेंगे, गर्ल्स है तो गर्ल वाले पे टिक करेंगे। Then यहाँ पर आपको अपनी कैटेगरी बतानी रहेगी, जनरल, OBC, SC, ST। जैसे OBC से बिलोंग करते हैं तो OBC वाले पे टिक कर लेंगे, या जनरल से हैं तो जनरल वाले को टिक करेंगे। Of the disability of in any, कोई भी यदि विकलांगता है तो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना रहेगा। और इसके बाद यहाँ पर आपको इसकी परसेंटेज भी बताना रहेगा, कितने परसेंट विकलांगता है तो आपको यहाँ पर फिल करना रहेगा, नहीं है तो आप इसको छोड़ भी सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर आपको कैंडिडेट का आधार नंबर फिल करना रहेगा, Aadhaar of the candidate, Aadhaar का यहाँ पर कैंडिडेट का आधार नंबर इसमें फिल करेंगे। Then यहाँ पर आपको कैंडिडेट का एड्रेस, पूरा फुल एड्रेस, विलेज, टाउन, यहाँ पर पोस्ट, डिस्ट्रिक्ट, सब डिस्ट्रिक्ट, आपको यहाँ पर सब कुछ बताना रहेगा। Then यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर फिल करना रहेगा। मोबाइल नंबर के बाद यदि आपके पास मेल आईडी है तो आप इसमें डाल देंगे, नहीं है तो आप इसको छोड़ भी सकते हैं, मैंडेटरी नहीं है। Then यहाँ पर आपको कोई यदि बॉडी पे कट का निशान या तिल का निशान या कोई पहचान चिन्ह है तो आप इसमें डाल देंगे, अन्यथा इसको नन करके इसमें डाल देना है। यहाँ पर नेशनलिटी में आपको इंडियन फिल कर लेना है, इंडियन आपको इसमें फिल करना रहेगा। Then यहाँ पर आपको रिलीजियंस बताना रहेगा, धर्म अपना हिंदू हैं या मुस्लिम हैं या सिख हैं या ईसाई हैं, जिस भी धर्म से आते हैं आपको यहाँ पर फिल करना रहेगा। Then यहाँ पर आपको medium of the examination, medium of the examination में आपको यहाँ पर अपनी लैंग्वेज सेलेक्ट करना रहेगा, जिस भी लैंग्वेज में आप पेपर देना चाहते हैं, हिंदी में देना चाहते हैं या इंग्लिश में या उर्दू में, जिस भी भाषा में आप पेपर देना चाहते हैं उस भाषा को आपको यहाँ पर फिल कर लेना है। Then यहाँ पर आपको कुछ स्कूल की डिटेल फिल करनी रहेगी, जैसे कक्षा 3 ने आपने कहाँ से पास किया है, किस भी स्कूल से पास किया था, वो कहाँ पे है, रूरल एरिया से आता है या अर्बन एरिया से आता है। कक्षा 4 आपने किस विद्यालय से पास किया है, वो कहाँ से आता है, कब पास किया है, सारी डिटेल आपको फिल करनी रहेगी। जैसे यहाँ पर आप कक्षा 3 के लिए फिल करना है तो यहाँ पर आपको name of the school, school का नाम यहाँ पर और फुल एड्रेस, जहाँ भी स्कूल है जहाँ से आपने कक्षा 3 पास किया है उसका नाम और यहाँ पर एड्रेस फिल कर देना है। Then यहाँ पर आपको स्कूल की लोकेशन, स्कूल लोकेशन रूरल या अर्बन, यहाँ पर आपको रूरल एरिया से स्कूल है या अर्बन एरिया में स्कूल है वो आपको यहाँ पर फिल कर लेना है। Month and year of the joining, जिस भी साल में आपने कक्षा 3 में एडमिशन लिया उस डेट को यहाँ पर आपको फिल कर देना है। जो डेट हम यहाँ पर फिल कर रहे हैं ये भी डेट आप फिल कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं होगी। फिर यहाँ पर आपको मंथ ऑफ the Month year of the passing, जिस भी ईयर साल में आपने कक्षा 3 पास किया उस ईयर का यहाँ पर आपको मंथ और वर्ष फिल करना है। Then यहाँ पर आपको ब्लॉक अपना फिल करना है। फिर यहाँ पर आपको डिस्ट्रिक्ट का चयन करना है, जिस भी डिस्ट्रिक्ट से स्कूल आता है उस भी डिस्ट्रिक्ट का यहाँ पर आपको फिल कर लेना है। फिर स्टेट का नाम यहाँ पर फिल करना है, जिस भी स्टेट में वह स्कूल है उस स्टेट का नाम यहाँ पर फिल कर देना है। Then यहाँ पर आपको जैसे आपने कक्षा 3 की डिटेल फिल की है उसी के हिसाब से आपको अपने यहाँ पर कक्षा 4 जिस भी स्कूल से पास किया है उसका नाम और एड्रेस और रूरल से है या अर्बन से है, पासिंग और यहाँ पर ज्वाइनिंग, ये सारी डिटेल आपको जैसे आपने कक्षा 3 की डिटेल फिल की है उसी हिसाब से आपको कक्षा 3, 4 और 5 की डिटेल आपको फिल कर लेनी है। ये आपकी डिटेल स्कूल की डिटेल फिल करने के बाद यहाँ पर आपको signature of the candidate, candidate के सिग्नेचर यहाँ पर कराने रहेंगे। Then यहाँ पर आपको पेरेंट्स के सिग्नेचर, माता पिता में से कोई एक लोग के यहाँ पर सिग्नेचर आपको करा लेने हैं। Then यहाँ पर आपको Head Master द्वारा इसको प्रमाणित कराना रहेगा, यहाँ पर सिग्नेचर कराने रहेंगे और मोहर लगवानी रहेगी। जो स्कूल के Head Master होगी जहाँ कक्षा 5 में पढ़ रहे हैं उनसे यहाँ पर आपको प्रमाणित कराना रहेगा। इस प्रकार से आप अपने फॉर्म को फिल कर सकते हैं। यदि आप फॉर्म भरना चाहते हैं, अपना फॉर्म कैसे भरें, इसका वीडियो हमने पहले बनाया है, उसका लिंक हम वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, वहाँ से आप उस वीडियो को देखकर अपना फॉर्म सबमिट कर सकते हैं। जो ऑनलाइन कैसे करना है उसमें हमने पूरी डिटेल के साथ बताया है। इस प्रकार से आप अपना Study certificate फिल कर सकते हैं और अपना ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।